हेलो गाइस, स्वागत है आपका UPSC Adda247 पे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम बात करते हैं यहाँ पर इतिहास की, और इतिहास की इन कक्षाओं में हम बात करते हैं मुख्य परीक्षा की। मुख्य परीक्षा और उसके साथ साथ में प्रारंभिक परीक्षा में जो तथ्य पूछे जाते हैं उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पर डेली रात को साढ़े आठ बजे शामिल करते हैं। I hope कि मेरी आवाज़ आपके पास में ठीक तरीके से पहुंच पा रही होगी और ठीक तरीके से आप लोग मुझे देख पा रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम मत-, प्राचीन भारत में आगे यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता, उसके बाद में वैदिक काल और उसके बाद में आगे का जो चरण है उनको पार करते हुए आज का जो सेशन है हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पोस्ट मौर्यन की, यानी कि जो मौर्य काल के बाद की जो घटनाएं हैं उन सारे विषयों पे हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। I hope कि मेरी आवाज़ आपके पास में ठीक तरीके से पहुंच पा रही है। प्रशांत शर्मा, भारत सिंह, सपना ठाकुर, नजरा परवीन और नंदिनी गोयल जी, very good evening to all of you. लेकिन उस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं दो तीन बातें आपको बताना चाहता हूं। जैसे कि सबसे पहले अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि हम इस जगह शामिल क्यों हुए, यहां हम क्यों डेली रात को साढ़े आठ बजे आते हैं, तो उसका सिर्फ एक ही जवाब होता है कि सर हमको गवर्नमेंट जॉब प्राप्त करनी है, सरकारी नौकरी हमको चाहिए। और सरकारी नौकरी का सपना हर एक पुत्र का ही नहीं, पुत्री का ही नहीं, बच्चों का ही नहीं, माँ बाप का भी होता है कि उनका बेटा, उनकी बेटी किसी सरकारी जॉब को प्राप्त कर ले। और इसीलिए हम यहां पर कोशिश कर रहे हैं कि भारत में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा बच्चे जो हों वो अड्डा 247 से सिलेक्शन हो। और इसीलिए हम नई नई लॉन्चिंग जो है यहां पर कुछ स्कीम्स के तहत, कुछ कोर्सेज के तहत करते रहते हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि आज 23 तारीख को सुबह 11 बजे एक बिगेस्ट गिव, गिव अवे हुआ था UPSC Adda247 पर, जिसमें कुछ बच्चों को टेस्ट सीरीज मिली, कुछ बच्चों को पीडीएफ मिली, बहुत सारी चीजें मतलब उनको प्रदान की गई। उसी तरीके की एक नई शुरुआत कल 24 तारीख को हम लोग ऑल इंडिया लेवल पर, लेवल पर एक स्कॉलरशिप टेस्ट आयोजित कराने जा रहे हैं, जिसमें आपके पास में अपॉर्चुनिटी रहेगी, आपके पास में मौका रहेगा कि आप उस टेस्ट को दें, आप उस स्कॉलरशिप टेस्ट को दें और उसको क्वालिफाइड करने के बाद में यहां पर यूपीएससी टीम के साथ में आप लोग तैयारी करें अपने सपनों को पूरा करने के लिए। और उसमें मैं और मेरी पूरी टीम पूरी शिद्दत के साथ में, पूरे डेडिकेशन के साथ में काम करते हैं। किसी दिन आपको ऑफिस टूर करवाएंगे और बताऊंगा कि आप जो फैकल्टीज आपको यहां पढ़ाते हैं वो कितना हार्डवर्क, कितना डेडिकेशन के साथ में आपके साथ में यहां पर मेहनत करने के लिए तैयार रहते हैं।
खैर, उन सब बातों को मैं यहां पर सिर्फ मेरा एक नजरिया था कि मैं आपको सूचना दूं कि आपको ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट जो है वो कल आयोजित होने वाला है, जिसमें आप सबको भाग लेना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए। इसके साथ साथ में जो लोग पहली बार यहां पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी वीडियोस अगर आप देख रहे हैं आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कर दें, और अगर चाहें लाइक जब आप कर रहे हैं तो हो सकता है कोई और भी कर रहा हो तो आप शेयर कर दें, ठीक है। ये बात मुझे आपसे कहनी थी। दूसरी बात, अगर आपको ये कोर्स समझ में आ रहा है, आपको ये ये जो मेरी क्लास है ये समझ में अच्छी लग रही है और आप चाहते हैं कि नहीं आप इस सपने को पूरा करना चाहते हैं सरकारी नौकरी के, तो आप UPSC Adda247 की वेबसाइट पर जाएं, उस ऐप को डाउनलोड करें और किसी भी कोर्स को, चाहे वो यूपीपीसीएस का आरओ आरओ हो, यूपीएससी सीएससी का महापैक हो, एमपीपीसीएस का स्पेशल बैच हो या किसी भी state pcs का स्पेशल बैच हो, उसको आप परचेज कर सकते हैं। और जब आप उसको परचेज करेंगे तो वहां पर आपको कोड जो है वो यूज करना है Y five eight four, Y five eight four code जो है इसको आप यूज करेंगे, इस कूपन कोड को, कूपन कोड को यूज करेंगे और इसके द्वारा आपको वो जो फीस लग रही होगी उस पर आपको 78% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप लोग अगर चाहें कि घर पे बैठ के तैयारी करनी है, अफोर्डेबल प्राइस पे आपको तैयारी करनी है, तो मैं ये चाहता हूं कि आप लोग इस वेबसाइट पे जाएं, अड्डा 247 की वेबसाइट पर जाएं और वहां पर जाके आप कोर्स को सर्च करने के साथ में आप किसी कोर्स को खरीदें और वहां कोड यूज करें Y584 for maximum discount of 78%। Clear है? समझ में आ गया? चलिए, ये सारी डिटेल जितने भी लोग हैं यहां पर, जितने भी लोग यहां पर हैं वो सारी डिटेल इस वेबसाइट पे जाके, अड्डा टू फोर सेवन डॉट कॉम की वेबसाइट पे जाके आप आराम से उस टेस्ट सीरीज के बारे में सारा जितनी भी सवाल हैं उनकी सबकी आपकी शंका का समाधान कर दिया जाएगा। ठीक है, बात क्लियर है? चलिए, तो लेट्स स्टार्ट आवर सेशन. और स्वागत है आपका इस मस्त भरे संसार में जिसमें हम बात करते हैं इतिहास की, इतिहास के उन पन्नों की जहां पर बहुत सारी कहानियां जो हैं वो दर्ज हैं और हम इस कक्षा में उन्हीं कहानियों के बारे में जानते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जिस प्रकार से आप लोग जानते हैं कि हमारे भारत पर मौर्य वंश के बाद में कई शासकों ने शासन किया, जिसमें से कल मैंने आपको बताया था कि यहां पर जो नेटिव रूलर्स थे या जो सेंट्रल एशिया से आक्रमणकारी थे जिन्होंने भारत पर आक्रमण किया, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि इंडो ग्रीक थे, शकाज थे और इसके साथ साथ में पार्थियंस थे। ठीक है, उसके बाद में कुषाणास भी आए, उन्होंने भी यहां पर आक्रमण किया।
लेकिन जब क्षेत्रीय शासकों की बात करते हैं तो वहां पर शुंग आते हैं, कण्व आते हैं और सातवाहन आते हैं। और सातवाहन के बाद में आती है कहानी गुप्ताज की, और गुप्ताज के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। तो कल हम लोग यहां पर बात कर चुके थे शुंग वंश के बारे में, जिसकी स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा बृहदत्त को मारने के बाद में की गई थी। क्लियर है यहां तक की बातें? I hope का आपको ठीक तरीके से समझ में आ रही हैं। ठीक है, बात क्लियर है। चलिए, अब मैंने आपको बताया था कि मौर्य वंश के बाद में जो साम्राज्य था मौर्य वंश, वो क्या हो गया, विभाजित हो गया। और इसका कारण क्या था ये हम लास्ट क्लास में चर्चा कर चुके हैं कि मौर्यों के या इतने बड़े साम्राज्य का अंत होने का जो कारण था वो क्या था। कमजोर शासक रहे हो, उत्तर पश्चिम की सीमा को खाली छोड़ दिया गया हो, या जो विदेशी आक्रमणकारी थे वो ज्यादा सशक्त रहे हो कमजोर शासकों के समक्ष। तो उन्हीं सारे सवालों के बाद में हमने देखा था कि मौर्य साम्राज्य जो था वो क्या हो गया था, समाप्त हो गया था। अब यहां पर कहानी जो है वो थोड़ी सी पलट जाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर हमने कल आपसे बात करी थी शुंग वंश के बारे में, और शुंग वंश मैंने बताया था आपको कि पुष्यमित्र शुंग जो है वो इस वंश का संस्थापक था, और उसके बाद में जो शासन किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, अग्निमित्र के द्वारा। तो अग्निमित्र शुंग वंश का द्वितीय शासक था, जिसके बारे में हम लोग जान चुके हैं। कहानी जो आज स्टार्ट होगी वो किसकी होगी, वो स्टार्ट होगी यहां पर कण्व वंश की। और मैंने आपको बताया कि जो अंतिम शासक था जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था देवभूति। क्या नाम था? देवभूति। उसकी यहां पर क्या की जाती है, हत्या कर दी जाती है, ठीक है। और देवभूति की हत्या किसके द्वारा की जाती है, तो यहां पर आपको आंसर देना है वसुदेव कण्व के द्वारा। Devabhuti was killed by Vasudeva Karna, who was a founder of Kanva dynasty in the ancient India on the Magadh region of India. यानी कि प्राचीन भारत में जो मगध वाला क्षेत्र था वहां पर जो शुंग वंश था उसका जो अंतिम शासक था उसकी हत्या किसके द्वारा कर दी जाती है, वसुदेव के द्वारा। और एक नया वंश स्थापित कर दिया जाता है जिसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है कण्व वंश। तो यहां से सवाल जो होते हैं प्रीलिम्स में बहुत पूछे जाते हैं, फैक्चुअल चीजें जो होती है वो बहुत पूछी जाती हैं। तो आपको यहां पर ध्यान रखना है, आपको यहां पर ध्यान रखना है कि किस तरीके से यहां से सवाल जो है वो पूछे जा सकते हैं। ठीक है बात। Very good evening all of you, सारे लोगों को मेरी तरफ से गुड इवनिंग। चलिए, अब मैंने आपको बताया कि भाई देवभूति जो था अंतिम शासक, उसकी हत्या कण्व वंश के द्वारा कर दी गई है, यानी कि वसुदेव कण्व के द्वारा कर दी गई है, और एक नया वंश जो है वो स्थापित हो गया है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है कण्व वंश, यानी कि कण्व डायनेस्टी। क्लियर है यहां तक की बात? चलिए, This dynasty was founded by Vasudeva Karna. He ruled for a short period. बहुत कम टाइम तक इसने यहां पर शासन किया and was succeeded by Bhumimitra. इसका जो उत्तराधिकारी है वो कौन है, जिसका नाम क्या है यहां पर? Bhumimitra. The empire was extended in the part of eastern India and central India. The Kanva dynasty had claimed Vidisha as their capital. जैसा कि मैंने आपको बताया कि शुंग वंश पर भी जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र से विदिशा स्थानांतरित कर दी गई थी। किसके द्वारा? पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। और वहीं पर उसी विदिशा को राजधानी किसने बनाया है? कर्ण वंश ने, जिसका संस्थापक कौन है? तो आपको आंसर देना है यहां पर वसुदेव कर्ण। हालांकि इन रूलरों ने ज्यादा शासन नहीं किया क्योंकि इनके शासन करने के दौरान उत्तर पश्चिमी क्षेत्र से बहुत सारे आक्रमण जो थे वो स्टार्ट हो गए थे, बहुत सारे आक्रमण किए गए। ठीक है, तो उन्हीं सारी चीजों को हम यहां पर आज सीखेंगे। ध्यान रखिएगा, मैं आपको यहां पर अगर बताऊं कि कौन-कौन से शासक थे तो पहला था वसुदेव कर्ण जिसने स्थापना की, दूसरा कौन था यहां पर? भूमिमित्र, तीसरा कौन था यहां पर? नारायण, और चौथा कौन सा? सुशर्मन, जिसको हम यहां पर सुशर्मा के नाम से भी जानते हैं। सुशर्मा भी इसको बोला जाता है, सुशर्मा। और इसी सुशर्मा की जो हत्या होगी वो होगी सिमुक के द्वारा, जिसने इसकी हत्या करके सातवाहन वंश या आंध्र वंश की स्थापना की थी। और ये भारत के दक्षिणी क्षेत्र पर, यानी कि जो दक्कन का पठार है, प्लेटू ऑफ डेक्कन प्लेटू है, वहां पर इन्होंने जो एडमिनिस्ट्रेशन था, जो प्रशासन था, उसका संचालन किया। यहां तक की बातें आप सबको क्लियर हो गई हैं या नहीं? यहां तक की बातें सबको क्लियर हो गई हैं? इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी तो नहीं है? यस और नो? यहां तक सब कुछ क्लियर है? देखिए, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसके लिए आप कैसे क्लियर करेंगे उसको? सबसे पहले अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि मगध पर शासन किसने किया, तो पहले आपको बताना है यहां पर बृहद्रथ, बृहद्रथ जो जरासंध का पुत्र था महाभारत काल में, ठीक है। उसके बाद में डायनेस्टी कौन सी यहां पर? हर्यक, ठीक है। हर्यक के बाद में कौन आता है? शिशुनाग, शिशुनागा। उसके बाद में कौन आता है यहां पर? नंदा। अब नंदा का मतलब यहां पर जो इंग्लिश वाले हैं उनके लिए नंदा है, भारतीयों के लिए तो क्या है, ये नंद है, ठीक है। और नंदों के बाद में कौन आते हैं यहां पर? मौर्यंस, मौर्यंस, ठीक है। और मौर्यन को हत्या कर दी गई थी, क्या था लास्ट उसका? बृहद्रथ, जिसकी हत्या किसके द्वारा की गई थी? पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। तो फिर यहां पर कौन आता है? शुंगा, ठीक है। और शुंगा के बाद में यहां पर कौन आ गया है? अब कण्व, ठीक है। कौन आ गया यहां पर? कण्व आ गए हैं, जिसकी स्थापना वसुदेव के द्वारा की गई है। <coughs> ठीक है, अब कण्व के बाद में यहां पर जो शासक रहे हैं उनका नाम हमको पता है। आपको इनके पहले शासक का नाम और इनके अंतिम शासक का नाम बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, क्योंकि मेन पार्ट क्या है कि ये सारे के सारे जो एरिया में रहते हैं वो कौन सा है, मगध रीजन। और नाम भी हमको कैसा लगता है, लगभग लगभग सेम लगता है हमको। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखें, इसका जो फाउंडर किंग है वो और जो लास्ट किंग है वो, इन सबका आपको याद होना चाहिए। यहां से क्वेश्चन जो होता है वो बनता ही बनता है। क्लियर है? ये जब आपसे टेस्ट लिया जाएगा तो उसमें इन क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, बात क्लियर है? चलिए, तो मैंने आपको बताया चार शासक, पहला वासुदेव कर्ण, दूसरा भूमिपुत्र, तीसरा नारायण और चौथा कौन सा है, सुशर्मा। इस सुशर्मा की हत्या कर दी गई है सिमुक के द्वारा और एक नए वंश की स्थापना की जाती है किसके द्वारा, सिमुक के द्वारा। इसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है आंध्र सातवाहन। ठीक है, क्लियर है? चलिए आगे देखें, Bhumimitra ruled for a period of 14 years and his son Narayana ruled for 12 years. यानी कि जो उसका जो उसका उत्तराधिकारी है भूमिमित्र, उसने यहां पर 14 वर्ष तक शासन किया और जो नारायण है उसने यहां पर 12 वर्षों तक शासन किया। और सातवाहन वंश ने कर्ण वंश को हराकर अपना साम्राज्य क्या कर लिया, स्थापित कर लिया। और इस वंश का जो अंतिम शासक था, the last ruler was the last ruler was Susharma, which who was killed by who was killed by Simuka, the founder of Andhra dynasty, the founder of Satavahana dynasty. Clear है? तो यहां से दो तीन क्वेश्चन जो है वो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब थोड़ा सा यहां पर ड्रास्टिकली चेंज आएगा। क्या चेंज आएगा कि सर एक बात हमको बताइए, आपने हमको ये बताया कि हम बात कर रहे हैं मगध की, और मगध पे हमको ये भी पता है कि यहां पर जो बृहदत्त होता है, हर्यक होता है, शिशुनाग होता है, नंद होता है, मौर्य होता है, शुंग होता है, कण्व होता है और सातवाहन होता है। इतना तो आपने हमको बता दिया, लेकिन बीचों बीच ये संगम एज जो है ये कहां से आ गया और इसका सवाल क्यों एग्जाम में पूछा जाता है? ठीक है, तो इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है कि यूपीएससी, स्पेशली यूपीएससी से संगम एज से एक दो क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। इस बात के लिए आप लोग तैयार रहें। ठीक है, तो इसीलिए हमने इसको क्या किया है, इंक्लूड किया है। अच्छा, अब सवाल यह आता है कि इसका नाम संगम क्यों है, why it was known as Sangam. तो आप लोगों ने नाम सुना होगा संगम का इलाहाबाद में, यानी कि तीन नदियों का संगम है, इसलिए उसको क्या बोलते हैं हम, संगम बोलते हैं। ठीक वैसे ही अगर यहां पर हम बात करें संगम एज की, तो ध्यान रखना है आपको कि तीन अकेडमीज हैं जिनका नाम क्या है, जिनको हम संगम अकेडमीज के नाम से जानते हैं।
और स्पेशली ये इन संगम एकेडमी से या इस संगम काल से हमको जो जानकारी मिलती है वो किसकी मिलती है? दक्षिण भारत की, यानी कि साउथ इंडिया की हमको इससे जानकारी मिलती है। यहां साउथ इंडिया में तीन रूलर हैं, एक का नाम है चोल, आपने सुना होगा, एक का नाम है चेर और एक का नाम है पांड्य। ये तीन शासक जो हैं ये दक्षिण भारत पर शासन कर रहे हैं, जिनको, जिन्होंने इन साहित्यों को संरक्षण दिया, जिन्होंने इन साहित्यों को क्या दिया? संरक्षण दिया। संतोष पांडे, विजयनगर साम्राज्य, बेटा विजयनगर साम्राज्य जो आता है वो आता है 1336 में, ठीक है, और उस टाइम पर शासन होता है मोहम्मद बिन तुगलक का, और वो आता है मध्यकालीन भारत में, यानी कि मिडाइवल इंडिया में। और हम क्या पढ़ रहे हैं अभी? हम पढ़ रहे हैं एंशिएंट इंडिया। तो यहां पर विजयनगर साम्राज्य कैसे आ गया मेरे लाल, मेरे पीले और मेरे हरे, ठीक है। सर अशोक का पूरा चैप्टर फिनिश हो गया क्या? हाँ, अशोक का हमने एडमिनिस्ट्रेशन देखा, उनकी हमने सोसाइटी देखी, उनका हमने स्थानीय शासन देखा, उनका हमने आर्ट जो कल्चर था, आर्ट था, उसके बारे में देख लिया। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर समाप्त हो चुकी हैं, ठीक है। संध्या क्लियर है? ठीक है, तो ये बात थोड़ी सी आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। यार ये आज तो क्या मतलब है ये, मतलब 25 लोगों को पढ़ा रहा हूं क्या मैं? दीपेश कौशिक 25 लोगों को पढ़ा रहे हैं क्या? ये तो गलत बात है यार, है? थोड़ा सा इंक्रीज करो इसको यार, मतलब 50 60 70, मतलब 100 नहीं तो ऐसा थोड़ी चलता है, नहीं गलत बात है। चलिए ठीक है, तो आपको यहां पर ध्यान रखना है। These literary works were the earliest specimen of Dravidian literature, यानी कि जो संगम काल की जो रचना है वहां से हमको जो द्रविडियन लिटरेचर है, यानी कि जो द्रविड़ का साहित्य है, उसका, उसके बारे में हमको जानकारी मिलती है। दूसरी बात, जो तमिल किंवदंती है, तमिल किंवदंती का मतलब जो पुराने लोग कहते हैं, अनुश्रुतियां जिन्हें कहते हैं, ठीक है, तो उसमें तीन संगम है, यानी कि तमिल कवि जो है उनके संगम को यहां पर आयोजित किया गया था, और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है मुच्चांगम। क्या कहते हैं वहां पर? इनको कहा जाता है मुच्छांगम, ठीक है। ये बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है, ठीक है। आगे देखें जरा अगला point, the first Sangam is believed to be held at Madurai. अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि आप मुझे बताइए मदुरई जो है वो कौन से स्टेट में है, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, मदुरई जो है वो कौन से स्टेट में है, फटाफट से आंसर दो, जल्दी से आंसर दो, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है कि जब मदुरई में इसका आयोजन किया गया।
और जब इसका आयोजन किया गया तो ऐसा कहा जाता है कि इसमें जो भगवान थे उन्होंने भी यहां पर क्या है, भगवान ने भी यहां पर पार्टिसिपेट किया हुआ है। Clear. The second Sangam was held at Kapatapuram या कपड़ापुरम या इसे कौडम भी कहते हैं। ठीक है, ये बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन बनता है यूपीपीसीएस, यूपीएससी, state pcs, यहां से क्वेश्चन बनता है। आपने बहुत सारी क्लासेस देखी होंगी लेकिन इन चीजों को स्किप कर दिया जाता है, लेकिन मैं यहां पर शामिल कर रहा हूं ताकि यहां से भी अगर क्वेश्चन बने तो आपसे वो गलत ना हो और आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ पाए। ठीक है, चलिए, तो पहला कौन सा यहां पर? मदुरई। दूसरा कौन सा यहां पर? कपड़ापुरम। और तीसरी भी कहां पर हुई थी? मदुरई में। The right answer will be Tamil Nadu. ठीक है, क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। हाँ, आंध्र प्रदेश नहीं होगा इसका आंसर, तमिलनाडु इसका आंसर हो जाएगा। चलिए ठीक है, आगे देखें जरा। तो मैंने आपको क्या बताया, जो पहला संगम था वो कहां पर हुआ था? मदुरई में। जो दूसरा हुआ वो कहां हुआ है? कपड़ापुरम में, जैसे कौडम भी कहते हैं। और तीसरा जो हुआ है वो कहां भी हुआ है? मदुरई में। ये तीनों चीजें आपको यहां पर ध्यान रखनी है। अब इंपोर्टेंट चीज क्या है यहां पर, कैसे हमको समझना है, तो ध्यान रखना, South India during the Sangam age, दक्षिण भारत संगम काल में रूल्ड बाय थ्री डायनेस्टीज। ठीक है, तीन, तीन वंशों के द्वारा इस पर शासन किया जाता था। कौन कौन से थे? तो पहला कौन सा था? चेर। दूसरा कौन सा था? चोल। और तीसरा कौन सा था? पांड्य। इनका रूल यहां पर हुआ करता था दक्षिण भारत में। ठीक है, और इनके बारे में जानकारी हमको कहां से मिलती है? तो जानकारी ऑब्वियस सी बात है भाई, जब लिटरेचर लिखा गया है तो वहां के बारे में तो रहेगा ना। तो इनकी जानकारी हमसे कहां से मिलती है? संगम काल के साहित्यिक संदर्भों से इनके बारे में हमको जानकारी जो है वो मिलती है। ठीक है, कौन कौन से हैं? चेर, चोल और पांड्या। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब समझने की कोशिश करते हैं कि भारत के नक्शे पर यह है कहां। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आपने भारत का नक्शा देखा हो, ठीक है, तो ये जो इस वाले रीजन में हम लोग देख रहे हैं यहां पर, इस वाले में, तो यहां पर कौन है? यहां पर है चेरा। कौन है? चेर। ठीक है, अगर आप इस वाले रीजन की बात करें तो यहां पर कौन है? चोला, यानी कि चोल। ठीक है, और आप इस वाले रीजन की बात करें तो यहां पर कौन है? यहां पर है पांड्या।
These were the ancient dynasties. ये क्या है? एंशिएंट डायनेस्टीज है, चेर, चोल और पांड्य। ठीक है, अब आप देखेंगे कि यहां पर जो इनका साइन है वो कौन सा है? बाघ, यानी कि टाइगर। ठीक है, यहां पर क्या है? बो एंड एरो, ये इनके एम्बलम है, जो इनके चिन्ह होते हैं ना, राष्ट्रीय चिन्ह जिन्हें बोलते हैं, तो ये इनके एम्बलम है। इनका कौन सा है? चेर का कौन सा है? तो आपको आंसर देना है यहाँ पर बो एंड एरो, यानी कि तीर कमान। इनका कौन सा है? तो आपको देना है यहाँ पर टाइगर, ठीक है, यानी कि बाघ। और यहां पर आपको देना है तो इनका क्या हो जाएगा? तो आपको देना है यहां पर फिश, यानी कि मछली। इनका आंसर आपको यहां पर दे देना है। ठीक है, बात क्लियर है? यस और नो? यहां तक की बात ठीक है। चलिए आगे देखें, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। अगला पॉइंट, अगर हम इनके पॉलिटिकल मैप को देखें, पॉलिटिकल मैप को अगर यहां पे देखें तो ध्यान रखिएगा यहां पर क्या लिखा हुआ है, ये वाला आंध्र प्रदेश वाला रीजन आपको कहां दिख जाएगा, यहां पर चोल है। ठीक है, इस वाले रीजन में आपको कौन देखने को मिल रहा है, यहां पर चेर है। और ये वाला रीजन है इसको आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहां पर पांडे। और बगल में यहां पर क्या लगा हुआ है, श्रीलंका। ठीक है, ये तीन यहां पर रूल जो है वो कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखें जरा, अगर मैं यहां पर आपको बताऊं तो जो चोल थे, the Cholas control the central and northern part of the Tamil Nadu, central and northern part of the Tamil Nadu. ठीक है, the Pandyas ruled from Madurai and the Cheras control the central and northern part of Kerala. तो केरला हो गया, मदुरई हो गया और तमिलनाडु हो गया, ये तीन डायनेस्टीज हैं और तीन मैंने आपको यहां पर स्टेट्स के नाम जो है वो बता दिए हैं। ठीक है, तो ये बात हमको यहां से समझ में आ जाएगी। पांडवों ने मदुरई से शासन किया, चोलों ने तमिलनाडु के मध्य और उत्तरी भागों से, और चेरों ने जो तमिलनाडु का कोंगू तट था वहां से उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन करना क्या किया, स्टार्ट किया, वहां से उन्होंने क्लियर किया। ठीक है, Ankesh, hello sir, today is my first live class, बहुत बढ़िया, शाबाश। मनीषा पटेल कह रही हैं सर आप वर्ल्ड हिस्ट्री बताओ। ये सही है यार, मतलब अंग्रेजों की जो निशानी है, जहां तक मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूं तो शायद इसकी स्पेलिंग जो है वो ये होती है, एम आई राइट? लेकिन आज एक नया हमको यहां पर देखने को मिलता है और वो क्या है, हिस्ट्री। ठीक है, ये बात आपको यहां पर ध्यान रखनी पड़ेगी। देखिए, अगर आप हिंदी भाषा का प्रयोग करेंगे, वो मुझे बहुत प्यारी है, हिंदी हमारी राजभाषा है, इस 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं और इसीलिए ये जो अंग्रेजी है ये हम पर ज़बरदस्ती थोपी गई है, ज़बरदस्ती थोप दी गई है। ठीक है, चलिए।
चलिए आगे देखें, नेक्स्ट पॉइंट। दूसरा, अगर मैं यहां पर आपसे बात करूं कि भाई ये बताओ ये जो चोल है या जो चेर है या जो पांडे हैं, इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन करना कैसे स्टार्ट किया, कैसे यहां से काम करना इन्होंने स्टार्ट किया, इनके बारे में हम लोग यहां पर जानने वाले हैं। तो ध्यान रखना है आपको कि चोल शब्द की उत्पत्ति के बारे में कोई निश्चित जानकारी नहीं है, ठीक है। प्रारंभिक संगम साहित्य में इनका उल्लेख हमको देखने को मिलता है और चोल वंश की उत्पत्ति कावेरी नदी की उपजाऊ घाटी में हुई थी। और आपको पता है ये जो कावेरी नदी है ये दक्षिण भारत की एक पवित्र नदी के नाम से जानी जाती है और जो कावेरी नदी है और जो और जो कावेरी नदी है उसके बारे में आपको यहां पर ध्यान रखना है कि कावेरी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु इन दो राज्यों में बहती है, इन दो राज्यों में बहती है, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे देखें, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। दूसरा, Chola, the history of Cholas falls out natural into four period, ठीक है। The early Cholas of the Sangam literature, the interaction between the fall of the Sangam Cholas and the rise of the medieval Cholas under Vijayalaya, and the third one is the dynasty of Vijayalaya, ठीक है। और finally the Chol Chalukya Chola dynasty of Kulothunga Chola in the eleventh century. यानी कि जब हम चोल काल की यहां पर बात कर रहे हैं तो जो चोल काल है इसको हमने चार श्रेणियों में बांट दिया, चार तरीके से, क्योंकि आपको कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि सर अभी हम पढ़ रहे हैं एंशिएंट इंडिया और जब जाएंगे ना नौवीं दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में तो वहां पर भी हमको चोल देखने को मिलेंगे। तो इसमें से हमको ये बताइए कि ये दोनों एक ही थे क्या? हाँ। जवाब क्या होगा इसका? जवाब होगा हाँ, ठीक है। इस बात का आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर है बात। आगे देखें जरा, जब आपसे यहां पर भारत के बारे में बात की जाए तो जो जो चोलाज हैं इनको आप चार श्रेणियों में क्लासिफाइड करेंगे, चार श्रेणियों में। पहला कौन सा है? इनिशियल, यानी कि एंशिएंट टाइम पे जो चोलाज हैं संगम साहित्य में, ठीक है। दूसरे कौन से हैं जो मतलब फॉल हो गए थे, गिर गए थे, लेकिन उनको किसने उठाया? विजयालय ने। एक शासक रहा है, एक एडमिनिस्ट्रेटर रहा है, इसका नाम क्या है? विजयालय, ठीक है। दूसरा, अब जब विजयालय ने उनको बढ़ाया है तो उसके साम्राज्य की यहां पर बात की जाएगी। और चौथा जो कुलथुंगा चोला है, कुलथुंगा चोला जो है इलेवेंथ सेंचुरी में, उसकी यहां पर चर्चा हमको यहां पर करनी है। तो अगर मैं आपको यह बताऊं कि चोल काल को आप चार तरीके से क्लासिफाइड करोगे तो इसमें जो पहला रहेगा आपका वो कौन सा रहेगा? पहला रहेगा आपका प्राचीन काल संगम साहित्य, दूसरा उनका गिरना चोलों का और विजयालय के द्वारा उनको फिर से स्थापित करना, तीसरा विजयालय का साम्राज्य, और चौथा जो कुलथुंगा जो है यानी कि दसवीं इलेवेंथ सेंचुरी में उसके बारे में हमको देखने को मिल जाता है। ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे देखें, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अगला पॉइंट हमको क्या कहता है, दूसरा, तो मैंने आपको बताया कि भाई इसको आप चार तरीके से क्लासिफाइड कर सकते हैं। अच्छा ध्यान रखिएगा, ये जो पीडीएफ है ये आपको दोनों भाषाओं में मिलती है, ठीक है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जो यूपीएससी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल है उसको जाके ज्वाइन कर लो, तो आपको वहां से पीडीएफ भी है वो भी क्या हो जाएगी, प्रोवाइड करा दी जाएगी। चलिए आगे देखें, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, वैसे मैं फैक्चुअल चीज आपको करा चुका हूं लेकिन आप ध्यान रखने का, ठीक है। The Cholas control the central and northern parts of Tamil Tamil Nadu, ये बता चुका हूं आपको। Their core area rule was the Kaveri delta, later known as Cholamandalam. यानी कि मैंने आपको बताया कि ये जो कावेरी डेल्टा वाला क्षेत्र था, अब आप लोग जानते होंगे ना, what do you mean by delta, delta क्या होता है, ये आंसर आप लोग मुझे देंगे फटाफट से, ठीक है, फटाफट से आंसर दोगे, ठीक है। अगला पॉइंट यहां पर क्या है, their capital was Uraiyur, their capital was Uraiyur near Tiruchirappalli town and Puhar और Kaveripattinam was an alternative royal residence and chief port and town. इसका क्या मीनिंग हुआ? इसका मीनिंग यहां पर यह कि जो उनकी राजधानी थी वो कौन सी थी, वो थी उरियर, तिरुचिपल्ली में, ठीक है। लेकिन जो पुहर था, पुहर उस टाइम पर एक पोर्ट हुआ करता था जहां पर राजा लोग जो थे वो क्या होते थे, रहते थे, ठीक है। क्लियर है, यस और नो? सर जी कमेंट को इग्नोर क्यों कर रहे हैं, कल टेस्ट की टाइमिंग क्या है, प्लीज रिप्लाई मी। मेरे भाई मिक्की पी कुंज, एक बात बताओ जरा मुझे, जब क्लास स्टार्ट हुई थी उस समय मैंने आपसे बोला था कि आप इनिशियल फेज में जाएं, अड्डा 247 की वेबसाइट पे जाओ, उस पे आप सर्च करो स्कॉलरशिप टेस्ट, आपको पूरी डिटेल उसके बारे में मिल जाएगी। समझ रहे हो ना बेटा? तो क्लास को इंटरप्ट मैं इसलिए करना नहीं चाहता हूं, लेकिन करनी पड़ती है फिर। गुड इवनिंग, नदियों की घाटी, हाँ ठीक है, तो ये पॉइंट आपको समझ में आ जाएगा। दूसरी बात, टाइगर वाज their emblem है, और the Cholas also maintain an efficient navy. ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है state pcs में या वनडे एग्जाम्स में, और वो ये कि प्राचीन काल में या संगम काल में निम्न में से किसकी नौसेना जो थी या जो नेवी जो थी वो सबसे ज्यादा पावरफुल थी, तो वहां पर आपको आंसर क्या देना है, वहां पर आपको आंसर देना है द चोलाज।
क्या बोलोगे? The Cholas. The Cholas also maintained also an efficient navy. और सवाल ये आता है कि क्यों, क्यों स्थापित करना है भाई इनको नेवी? सवाल तो ये भी है ना, कारण क्या है? कारण इसका ये है कि इनका जो एरिया है वो कौन सा है? पूरा पानी वाला तो एरिया है ही। कहां रह रहे हैं ये लोग? यहां रह रहे हैं ना, ठीक है। तो इस वाले एरिया में इनकी जो नौसेना थी वो क्या थी? बहुत ज्यादा प्रबल थी, यानी कि बहुत ज्यादा पावरफुल थी, ठीक है। क्लियर है बात? त्रिभुजाकार नदी के बीच का घाटी चोला, दो नदियों के मिलने से डेल्टा का निर्माण होता है। Good evening Manoj Kumar trade, हाँ बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। चलो आगे देखें, आगे देखें नेक्स्ट पॉइंट। ये मैं आपको बता चुका हूं कि उनके पास क्या थी, नौसेना थी, ठीक है। अगला point, King Karikala was a famous king of the Sangam Cholas. ये जो शासक है इसका नाम आपको याद रखना है। और Pattinappalai portrays his life and military conquest, यानी कि जो चित्र है उसमें इनके बारे में, इनकी जो लाइफ है उसके बारे में जानकारी मिलती है। Many Sangam poems mention in the battle of Venni, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है, इसको आप इस पे हैशटैग करा लो, ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। Where he defeated the confederacy of Cheras, Pandyas and 11 minor chieftains, यानी कि इस टाइम पर, इस टाइम पर इसने जो च-, जो चेर थे और जो पांड्य थे उनके साथ साथ में जो 11 छोटे अन्य प्रमुख शासक जो थे उनको भी इसने यहां पर हराया था, ठीक है। क्लियर है यहां तक की बात, समझ में आ गई। Next, Karikala militaries achievements made him the overlord of the whole Tamil region of that time. उस टाइम पर जो तमिल रीजन था वहां पर करिकला को एक प्रमुख शासक के रूप में घोषित किया था। दूसरी बात, मैंने आपको बताया कि इनके पास में नौसेना थी और नौसेना का मुख्य कारण जो था वो क्या था, वो था इनके पास में ट्रेड एंड कॉमर्स, यानी कि व्यापार और जो वाणिज्य था वो बहुत ही ज्यादा प्रबल तरीके से होता था। और दूसरी बात ये कि यहां पर इनके द्वारा ये जो पुहर पोर्ट है इसको बहुत अच्छे से बनाया गया था स्पेशली। आज के टाइम पे आप देखते हैं आंध्र प्रदेश में आपको, आंध्र प्रदेश के दौरान आपको विशाखापट्टनम पोर्ट जो है वो देखने को मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखें, नेक्स्ट चेर। ध्यान रखना इनकी राजधानी क्या है, इनकी राजधानी वंजी है। और उनकी राजधानी क्या थी, उनकी राजधानी उरियूर थी। किसकी? चोलास की। हम अब क्या पढ़ रहे हैं यहां पर, चेर पढ़ रहे हैं, ठीक है। The emblem of Cheras was bow and arrow. The Pugalur inscription of the first century AD has references to three generation of the Chera rulers.
ठीक है, यानी कि पहली शताब्दी के पुगलूर शिलालेख से हमको चेर शासकों की जो तीन श्रेणियां हैं, तीन पीढ़ियां जो हैं, उनके बारे में हमको जानकारी मिलती है। और इंपॉर्टेंट बात यहां पर ये कि the Cheras owed its importance to trade with Romans, यानी कि जो चेर थे वो रोमन्स के द्वारा क्या कर, रोमन्स के साथ में क्या करते थे, वो वहां उनके साथ में व्यापार करते थे। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही ज्योति, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिए ठीक है, यहां तक की कहानी समझ में आ गई आपको। चलिए आगे देखें जरा, द पांड्याज। अब इनकी राजधानी क्या है भाई? मदुरई। तीनों की राजधानी याद रखना, इनकी क्या है? मदुरई। उनकी क्या थी? वंजी। पहले की क्या थी? उरुरई। ठीक है, तो तीनों कैपिटल्स आपको यहां पर याद रखनी है। ठीक है, क्लियर है? हाँ, बहुत बढ़िया मनोज कुमार, शाबाश। इसी से, इसी से हमको यहां पर देखने को मिलेगा अभी। ठीक है, the Korkai was their main port located near the confluence of Tamraparni with the Bay of Bengal. It was famous for pearl fishery, यानी कि मोतियों के लिए और मछलियों के लिए फेमस था, और इसीलिए इनका जो एम्बलम था वो क्या था? मछली था। एम्बलम क्या था इनका? मछली था। ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। पांडवों ने मदुरई से शासन किया। तो राजधानियां, ये आपसे जब मैं टेस्ट लूंगा तो उसमें आपसे इन प्रश्नों को पूछा जाएगा, तो आप इन लोग के लिए क्या करें, तैयार रहें। ठीक है अवंतिका, बहुत बढ़िया, गुड। चलो आगे देखो, नेक्स्ट पॉइंट पांडे। ठीक है, चोल देखा हमने, चेर देखा, और तीसरा कौन सा यहां पर पांड्या के बारे में बात करने वाले हैं। Sati casual idol worship were common and widows were treated badly, यानी कि सती जाति व्यवस्था, मूर्ति पूजा आम थी और विधवाओं के साथ बुरा व्यवहार किया जाता था। दूसरी बात, उन्होंने यज्ञ के वैदिक धर्म को अपनाया और ब्राह्मण पुजारियों को संरक्षण भी दिया। किसकी बात चल रही है यहां पर? पांडे की बात चल रही है। तीसरी बात, कालभ्रस नामी जनजाति के आक्रमण के साथ उनकी शक्तियों में क्या आ गई? गिरावट आ गई। ये लोग यहां पर शासन कर रहे थे, लेकिन तभी एक जनजाति आक्रमण करती है जिसका नाम क्या होता है? कालभ्रस। कालभ्रस नामक जनजाति के कारण यहां पर क्या हुआ, इस वंश का क्या हो गया, समाप्त हो गया, यानी कि खात्मा हो गया। ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे देखें, Position of women during Sangam age, Sangam महिलाओं की स्थिति। ठीक है, दूसरी बात यहां पर क्या है, संगम सोसाइटी यानी कि संगम समाज। तीसरी यहां पर क्या है, पॉलिटी एंड एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि राजनीति और प्रशासन। चौथा यहां पर क्या है, धर्म यानी कि रिलीजन। पांचवा क्या है यहां पर, संगम युग की अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी कैसी थी वहां की। और अगला क्या है यहां पर, एंड ऑफ संगम एज यानी कि संगम युग का अंत। इतने सारे सवालों के जवाब, इतने सारे जो भी पॉइंट हैं, उन सारे सवालों के जवाब जो है वो हम ढूंढेंगे। चोला ओरियर, बिल्कुल सही।
ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे देखें, नेक्स्ट पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न जो है पूछा जा सकता है, ठीक है। Five fold division of lands, यानी कि जो डिवीजन था उसका पांच प्रकार से वर्गीकृत किया गया था। पहला कौन सा था? कुरुंजी, यानी कि जो पहाड़ी रास्ते होते थे उनको क्या बोला जाता था? कुरुंजी। दूसरा कौन सा है? गांव में क्या बोलते थे? मुलई, ठीक है। मरुदम को क्या बोलते थे? कृषि, जो फर्टाइल है, ठीक है। नेडल को क्या बोलते थे? तटीय। और अगला क्या है यहां पर? पलाई, यानी कि रेगिस्तान। यहां से एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इसके साथ साथ में चार जातियां थी यहां पर, फोर कास्ट सिस्टम जो था वो भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। चार जातियां कौन सी? अरसार, दूसरी अंतार या वानिगर, ठीक है, और यहां पर कौन सी है? वेल्लार। ये चार जातियां देखने को मिलती हैं। और थोड़ा इरुला, नागा और वेदार जैसी प्राचीन जनजातियां इस अवधि में रहते थे, जिसकी जानकारी हमको इस वंश से देखने को मिलती है, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है तोकपियम। क्या नाम है इसका नाम? तोकपियम नाम है। उरियर ऊपर लिखा हुआ है, देख लीजिए, ठीक है, क्लियर है, यस और नो? नेट में क्वेश्चन आते हैं इससे। <laughs> ठीक है, तो ध्यान रखना कि आपको यहां पर फोकस करना है किस पे? तोलकपियम ने जो किताब है जिसका, जिसको किसने लिखा था? तोलकपियार द्वारा लिखित है ये। उसमें हमको इस वंश की यानी कि संगम युग में जो भूमि व्यवस्था थी या जो जाति व्यवस्था थी उसके बारे में हमको जानकारी जो है वो देखने को मिल जाती है। ठीक है बात, आगे देखिए जरा, स्पेशली अगर वुमेन्स की बात करें तो वुमेन्स में आप यहां पर देखेंगे कि महिलाओं का सम्मान था और उन्हें बौद्धिक गतिविधियों की अनुमति थी, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर जो विडोज थी, जो विधवा महिलाएं थी, उनको बहुत बैडली ट्रीटेड किया जाता था। ठीक है, अवियार, नचलयार या ककईपडिनियार, ये तमिल के नाम है तो आपको ऐसे याद करने पड़ेंगे। ठीक है, जैसी महिला कवियों ने तमिल साहित्य में विकास किया और उसमें योगदान दिया और महिलाओं को अपना जीवन साथी चुनने की छूट थी, लेकिन विधवाओं का जीवन कैसा था? विधवाओं का जीवन दयनीय था। कैसा था? दयनीय था। ठीक है, क्लियर है? यस सर। चलिए।
ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, यहां से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बन सकता है, ठीक है। बहुत बढ़िया, गुड, शाबाश, ठीक है। तो Murugan was honoured known as Arup Arupadai Vedu, ये एक देवता है जो हम लोग जिनको भगवान कार्तिकेय के रूप में जानते हैं और वो उस टाइम पर इनकी पूजा करते थे। लेकिन इनके साथ साथ में विष्णु, इंद्र और वरुण, इन सब की भी यहां पर क्या होने लगी, इन सब की भी यहां पर पूजा जो थी वो की जाती थी। इस बात का आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। क्लियर, यहां तक की बात क्लियर है। दूसरी बात, संगम काल के दौरान पूजे जाने वाले अन्य देवताओं में कौन कौन है भाई? विष्णु है, वेंदन है, वरुणन है और कौन से हैं? कोरो भाई। ये दक्षिण भारत के जो भगवान हैं उनके बारे में बात की जा रही है, लेकिन मुख्य रूप से जिसकी पूजा की जा रही है वो कौन है यहाँ पर? तो आपको आंसर देना है भगवान कार्तिकेय, इनकी यहाँ पर पूजा जो है वो की जा रही है, ठीक है। ये उस टाइम पर एक प्रमुख देवता है जो हमको देखने को मिलते हैं। क्लियर है, यस और नो? सवाल ये आता है कि सर जो पुहर, पुहर जो पोर्ट है, पुहर जो बंदरगाह है वो हमको कहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, ये नक्शा आपके सामने मैंने रख दिया है और आप ये बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये एरिया कौन सा है, केरला, ठीक है। यहां पर क्या दिख जाएगा आपको, तमिलनाडु, और इसके ऊपर वाला एरिया कौन सा है आपका, आंध्र प्रदेश, ठीक है। सुनिए जरा, agriculture was the chief occupation where rice was the most common crop. चावल एक प्रमुख फसल थी वहां की, और the port city of Puhar became an important place of foreign trade. क्योंकि बंदरगाह है तो ऑब्वियस सी बात है कि क्या होगा, वहां से उसका व्यापार होगा। क्लियर, यहां तक की बात ठीक है, समझ में आ गई। तो ध्यान रखिएगा, कृषि मुख्य व्यवसाय था जहां चावल सबसे आम फसल थी, और पुहर शहर भर का बंदरगाह शहर था जो विदेश व्यापार का एक महत्वपूर्ण स्थान था। अगर आप देखें तो प्राचीन काल में ना तो हमारे पास में ना तो हमारे पास में सड़क मार्ग उतना कैपेबल है और ना ही हमारे पास में वायु मार्ग उतना कैपेबल है। इसीलिए हमको यहाँ पर फोकस किस पे करना करना पड़ा, हमको यहाँ पर फोकस करना पड़ा किस पे, जल मार्ग पे, ठीक है। तो इसीलिए उस टाइम पे जो उस टाइम पर जो बंदरगाह है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण है।
ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है? यहां तक की बात क्लियर है सबको? यस और नो? चलिए तो गाइज आज का सेशन मैं यहीं रोक रहा हूं, थोड़ा सा अभी ठीक नहीं है। आ, कल हम फिर से इसको कंटिन्यू करेंगे और कुछ महत्वपूर्ण सवालों के साथ में इसको शामिल करेंगे, ठीक है। तो आप लोग आज थोड़ा सा क्षमा प्रार्थी हूं कि इस सेशन को मुझे यहीं रोकना पड़ रहा है, ठीक है। तो बाकी सारी बातें, बाकी सारी चर्चा हम करेंगे कल। बने रहिए आप मेरे साथ। Thank you so much. Bharat माता की जय।